सफ़ा संदक्षार और उत्रप्रदेश के पूर्व मुखमंत्री मुलाइम सिंग यादब का सौम्मार को नितख हो गया 82 साल के थे मुलाइम सिंग यादब को यूरिन संक्रमाड पलट प्रेसर की समस्या और सांस लेने में काफी तकलीपों का और दो अक्टूबर से सामना चलना था और फिछले दो अक्टूबर से मेदानता के उस्पताल में भरती थे उनकी तबियत लगातार नाजुक बनी होई थी और आज सुबा उनका देहांत हो गया 82 साल के थे और 82 साल की उमर में ही उनका नितन हो गया पिछले कई दुनों से वह मिदानता के अस्पताल में भर्ती थे, उनका एलाच चलना था, लगातार उनकी हालत जो थी वो नाजुक बनी हुई थी मुलाहिम सिंग यादिप के भर्ती होने के बाद से ही अस्पताल में निताओं के मिलने का सिलसला लगातार जारी था रवार को निताओं का हाल जानने के लिए रगुराज परताफ सिंग और राजा भया में दानता अस्पताल पहुँचे वहीं से पहले आमादमी पांडी के सांसा संजे सिंग और उतर प्रदेश स्रम कन्यार परसत के अध्यच और दर्जा प्राप्त मंतरी राज मंतरी पंडित सुनील भराला ने भी अस्पताल पहुँचकर अखले स्यादव से मुलाकात की थी ये बड़ी ख़बर हम आपको दिखा रहे हैं प्रदान मंतरी नराद मूदी रक्षा मंतरी राजना सिंग और रुतर प्रदेश के मुख्वंतरी योगिया दितनात ने भी सफा प्रमुख अखले स्यादव से बात चीत कर मुलायम स्यादव की स्वास्त की जानकारी थी पीया मोधी ने अखले स्यादव को आस्वा सुन दिया था कि बेहर संबब बदत और सहärता देने के लिए मौजूद है वहिएराजनास सिंग मुलाइम सिंग यादब का حाल चाल जाने के लिए अस्मताल भी पहुँझे थे बताने कि मुलाइम सिंग यादब का जण 22 नमदर 1969 गो इटावाजले के सहफवी गाऊं में हुआ था उनके पता सुगर शिंग यादब एक किसान थे मुलायम सिंग यादव मौझूदा वक्त में मुलायम सिंग मैनपुरी सीट से लोगसवा सांसथ है उतरबदेश की राजनीती हो देश की राजनीती मुलायम सिंग यादव को प्रमुक नेताओं में किना जाता था पे तीन बार यूपी के सियम रहे और वो कैंदर सरकार में रक्षा मंतरी भी रह चुकी है इसके अलाबा मुलायम सिंग आठ बार बिधायक और साथ बार लोकसवा सांसद भी रह चुकी थी मुलायम सिंग यादब ने दो साधिया की थी उनकी पहली पत्नी मालती देवी की मरत्यों 2003 में हुई वो एकलेस यादब की मा थी मुलायम सिंग ने दूसरी साधी साधना गुपता से की थी मुलायम सिंग और साधना के बीटे का नाम परतिक यादब है हाली मैं साधना का भी निदन हो गया था और आज मुलाइम सिंग यादब का भी निदन हुआ ये बहुती दुखत खबर है कि आज नेता जी मुलाइम सिंग यादब धर्ती पुत्र जिने कहा जाता था वो इस दुनिया में नहीं रहे इस दुनिया को अलबदा कहा गए हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाते हैं और हर्षित की ख़बर सबसे पहले पाना चाते हैं तो सबसे पहले हमारी शैनल को लाइक, सेर एंड सस्क्राइब करें साथ ही भल ऐकन को दबाईए ताकि हमारी ख़बर की आने वाली हर्ष रोडिफिकेसन आप तक सबसे पहले पहुचें नमस्कार